भगवान गणेश को खाने का बहुत शौक था और सबसे ज्यादा उन्हें मोदक खाना पसंद था। एक बार वो चांदनी रात में मूषक की सवारी कर रहे थे और पोटली से निकाल निकाल कर लड्डू खा रहे थे कि अचानक मूषक के सामने एक सांप आ गया, जिसे देखकर वो अचानक रुक गया और गणेश भगवान नीचे गिर गए और उनकी सारी मिठाई भी नीचे गिर गई।
मूषक, ये क्या किया तुमने?
प्रभु, वो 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 देखिए सांप।
वो तो अपने रास्ते जा रहा है, लेकिन अब ये सारे लड्डू तो गिर गए ना, अब इन्हें उठाओ।
दोनों लड्डू उठाने लगे, तभी उन्हें किसी के हंसने की आवाज सुनाई दी।
हा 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 हा।
उन्होंने इधर उधर देखा लेकिन कोई नहीं दिखाई दिया। तभी उनकी नजर आसमान में हंसते हुए चांद की तरफ गई। चांद उनके नाटे कद, मोटे पेट, हाथी का सिर, मूषक की सवारी और ढेर सारी मिठाइयों के बिखर जाने पर उनकी हंसी उड़ा रहा था। इस पर गणपति जी को बहुत ही गुस्सा आया और उन्होंने गुस्से में चंद्रमा को श्राप दे दिया।
तुम्हें अपनी सुंदरता पर बहुत घमंड है। तुम मेरी मदद करने के स्थान पर मुझ पर हंस रहे हो। मैं तुम्हें श्राप देता हूँ। तुम्हें जिस चांदनी पर इतना घमंड है, उसकी चांदनी चली जाएगी और तुम कुरूप हो जाओगे और तुम्हारा दर्शन करने वाले व्यक्ति को झूठा कलंक लगेगा।
गणेश जी के श्राप की वजह से चंद्रमा की धीरे धीरे चांदनी जाने लगी और कुछ ही समय में वो पूरी तरह से लुप्त हो गया और चारों तरफ अंधेरा हो गया।
मुझे क्षमा करें बाल गणेश।
बहुत क्षमा मांगने पर गणेश जी ने उन्हें माफ कर दिया।
मैंने तुम्हें क्षमा किया, लेकिन मैं अपना श्राप वापस नहीं ले सकता, केवल उसका प्रभाव कम कर सकता हूँ। एक माह के अंतराल में तुम अपना प्रकाश धीरे धीरे खो दोगे और फिर पुनः उस प्रकाश को धीरे धीरे वापस भी प्राप्त कर लोगे। यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहेगी।
चंद्रमा ने खुशी खुशी सभी बातें स्वीकार कर ली और चारों तरफ प्रकाश ही प्रकाश फैल गया। तब से लेकर आज तक चंद्रमा की दशा परिवर्तित होती रहती है।